हालो स्टुडेंट्स आज हम डी सीएं 26 का सोलीशन करने जा रहे हैं इन अर्गिनिक का जो पार्ट है पी ब्लोक देखें फर्स्ट कोश्चन इलेक्ट्रो वे जखें उफ डिजवे जर्ट हें सती एते कंगे कि इसम नेगेटिबिटी ऑफ एल्योमीनिक्रों को एंके है वह करेक्ट हुए ममेग्णा रेशन्षिप दिखाता है कि है और कि डाईगनह वेशनिके कारण होता है डाइगलन रिशन्सिप के कारण बेरेलियम एलुमिन की इलेक्ट्रोन विड़ी सेम होती है और यह होती है वेल्ली बता दू आपको में इन होती है 1.5 1.5 होती है question number two the increasing order of atomic radii of the following group of 13 elements बोरोन, aluminum, gallium, indium और thallium अब नीचे की तरब जाते है अपन size increase होता जाता है तो बोरोन तो हमारे पास यह नहीं है aluminum से start किये है तो यहाँ आपन size increase होता है लेकिन यह जो gallium का size हो aluminum से small होता है due to transition contraction बोल दो यह फिर d electron आगे बीच में और d का क्या होता पूर shielding effect होता है पूर shielding effect होने बढ़ जाता है size small होता है तो यहाँ gallium का size aluminum से small होगा और indium और फिर thallium जैसे इन दोनों का size almost same होगा size difference कम होगा less और यहाँ पर due to d electron के करण इसका size क्या होगा small हो जाएगा तो gallium aluminum indium और thallium second is correct देखो यहाँ पर इनमें सब में aluminum चोटा बता है gallium चोटा होता है जब कि थार्ड कोश्चन h3b03 h3b03 देखिए यह इसके पास vacant orbital होता है तो यह यहाँ पर क्या करता है एक लोन पर किसी से accept कर सकता है vacant orbital तो यह क्या होता है एक छारकिये नहीं mono basic और weak Lewis acid होता है first tensor is correct mono basic और वीक है Lewis acid है को अगर प्रोसेज्ट का अगे जाकर कि किस तरह से बढ़ेगा तो यह प्रोसेज्ट का आगे जाकर कि किस तरह से बढ़ेगा तो देखिए इसमें क्या करते हैं संपक शिस वन टू डाइयोल मिलते हैं जिसके काड़ एन की stability क्या होती है बढ़ जाती है और एन ज्यादा स्टेबल होने से यहां पर हम यह कह सकते हैं देखिए सिस अब इसमें बी के अंदर हमारे पास ओवच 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 तो यहां से क्या होगा एस्टू रिलीज हो जाएगा इदर से एस्टू रिलीज हो जाएगा तो यहां इसन की स्टेबिलीटि क्यों हो जाएगी आपकी बढ़ जाएगी इसन हैन की स्टेबिलीटि यहां बढ़ेगी और इसन निंके पचार जाएगा आपका मायनस निगेटिव तो नीन ज्यादा स्टेबल होगा सिस 10-12 एडिशन ऑप और सीस-12 डाइयोल से एनाइन ज्याद़ स्टेबल होगा तो रेक्शन गॉज इन फॉरवर्ड डिरेक्शन वेल पॉपलर कुश्चन है वी जैसे ही आपके पास एनाइन बन रहा है इस एनाइन को स्टेबल करना है तो इसके लिए देखिए एच्टू निकल के निया रिंग बन जाए किलेशन हो जा है एक तो बनेगा एगन एक बनेगा एनने को है यो यह पर certified ओक्सईडेशन नबर जीरो है यह माइनस वन है और यहां पर कलोरिन नंग हो गया फ्लस बन्कोट यह खोड़ा हैं और रेड़क्शन होगला को जो फ IT- pedo कि क्लॉरायट बंता है कि और को कि ऐसे सिद्व है पॉर्मीकशिड है कॉंसेंट्रेड इस फ्रौट डी हाइडरेटिंग एजेंट हो गया बच्छो कि पिए रिखेसेंट है अब आपको भी हैडिति ईजय इस Chemistry कि जड़ nat interesting one सूर्छें पूर्टार को अप्जोब करेगा तो प्लस एक टू हो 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 सिझार प्षेंस करेंट the element that does not show the catenation is catenation depend करता है आपका energy पर bond energy पर catenation directly proportional to bond energy bond energy जो होती है यहां आपने पड़ा हुए carbon है silicon है germanium है tin है और lead है तो PB की जो है catenation energy बिल्कुल consider नहीं करते है ठीक है तो अपने यह कहते हैं कि यह कभी सरंखलंग की परवर्ति नहीं दिखाएगा बाकी की जो है bond energy जो है आपकी carbon की बहुत ज़्यादा होती है ठीक है silicon germanium और germanium tin की almost same से रहती है और वैसे होता decreasing order में है तो catenation अपन करेंगे कि यह PB शोन नहीं करेगा देखलोराइट देट कैनोट केट हाइड्रोलाइज जो हाइड्रोलाइज नहीं हो सकता है देखे CCL4 नहीं होगा क्योंकि इसमें वेकेंट और्बिटल नहीं है तो दूटू अपसेंस आफ वेकेंट और्बिटल बाकि में देखेंगे को सिलिकन वेकेंट है रेड़ में इनका हाइड्रोलाइज होगा सेंटरल एटम के पास वेकेंट और्बिटल होना चाहिए तभी हाइड्रोलाइज होता है तो CCL4 nहीं होगा और SICL4 का हाइड्रोलाइज होगा कि the CC bond length is maximum किसमें CC Welland maximum is to graphite hey और एक दाइमंड ग्रेफाइट में दो देखो boug डबल बॉन लेंथ और सिंगल बॉध दोनों होती है और दाइमंड में आपके पास सिंगल बॉन लेंथ ही आती है अ कि और इसमें भी डबल और सिंगल दोनों बॉट लेंथ रहती है इसमें double bond होती है इसमें single bond होती है इसमें single double दोनों होती है तो maximum किसमें single bond की होगी जो CC bond लेंगाती है 1.54 एंगस्टा यह C60 C70 क्या होगे फुलरीन हो गए आपके the element that show the greater ability to form the P5 P5 multiple bond P5 P5 multiple bond की जो tendency ज्यादा किसकी है यह पुछ रहा है तो बचों यह carbon में होगा P5 P5 बाकी में तो क्या है vacant D होता है तो वहां पर D की possibility ज्यादा रहती है तो हमारा फॉर्थ एंसरी क्रेक्ट नेक्स्ट कुश्चन की तरफ बढ़ते बच्छों कि C60 एन अलोट्रोप ऑफ कार्बन कंटेन देखे इसमें 20 हेग्जागोन रिंग होती है ऐसे रिंग और पेंटागोनल रिंग होती है 5 मेंबर रिंग होती है तो यह होती है आपकी 12 और यह होती है 12 तो इस तरह से 32 का इसमें एक फेशेट बनता है तो यहाँ पर 20 एग्जागोन और 12 पेंटागोन हो जाएगा सेकेंड एंसरी करेक्ट सी 16 मॉस्ट कॉमन जो है फुल रिंग आता है जो सबसे ज्यादा सिमेट्रिकल होता है कि में में टू एसाई सील टू और हाइड़ लैसिस फॉलोड बाइडा कंडेंसेशन विल प्रोडूश देखें में टू कि एसाई सील टू है कि इसकी रियक्शन वोटर से कराएंगे तो सबसे पहले ता जाएगा एमेट्टू एसाई ओवज का होल ट्वाइस और फिर आगे कंडेंसेशन कराएंगे तो फिर एमेट्टू एस आई यह ओ आ जाएगा और इस तरह से यह यूनिट्ट क्या हो जाएगी आपके रिपीट होती जाएगी फिर इधर भी आपके पास क्या जाएगा ओ आ जाएगा तो थार्ड एंसर आपका करेक्ट हो जाएगा विचो फॉलोविंग ओक्साइड इस न्यूट्रल ओक्साइड होता है सियो सलटू जिंक और सियोट्ट तो न्यूट्र ओट्ट का कार्बन को से magist न्यूट्रल ओक्साइड पीडिजिंपल अच्छाcoon आ तान्य जिंक आज painter लेकिन कार्बन काप्साइड सक्त 여기에 कैसा होता आपका नियूट्रल आपको पता हैं इस कार्बन मौनोक्साइड का स aspire यू है कि ammonia can be dried by ammonia की नेचर कैसी wish COP बैसिक होती है तो बैसिक बैसिक की साथ रेक्षन करेगा तो क्विक लाइम आपके पास होता है केल्शियम ओक्सायड यह वहर। बैसिक नेचर का लिए बैसिक वाला इसके नहीं करेगा बाकि एसेडिक वाले रिक्षन कर लें तो फॉर्थ एंसर इस करेक्ट यह सोल्ट हो जाएगार दो एसेडिक हो कि विचों फॉल्विंग कैन एक्जिवीट मोर देन वन ऑक्षिडेशन स्टेट इन इट्स कंपाउंट एक अपने योगी को में एक से अधिक ऑक्षिडेशन अस्तें दर्शा सकता है हाँ हाँ है तो उसन दिखा देगा बेच्छों ऑक्षिजन कि मौर देल दिएग हो फ्लोरीन के एक ऑक्षिडेशन स्टेट होती है माइनसे के अलोमेनियम के एक के प्लस थ्री मैगनेशियम की प्लस टू तो यह सकी मौर देन वन आजेगी माइनस-2-1,0 अना, प्लस 1, plus 2 जैसे सारी oxidation state होती है minus 1 minus 2 minus 1 upon 2 0 plus 1 plus 2 more than 1 oxidation state मिलेगे आप देखने को axial bond and equatorial bond are present in which of the given species देखे हाइबराज़ाशन आपके पास होना चाहिए SP3D तो इसमें देखिए आपके पास यह फोस्पोरस है axial bond भी है equatorial bond भी है दोनों ही है इसको axial बोल देंगे इसको आप equatorial बोल दीजिए equatorial और axial दोनों bond आपके पास है अब इसमें आपके पास केवल axial होगा equatorial नहीं होगा तो दोनों bond आपको इसी भी मिलेंगे और co2 linear molecule होता है यह तो हो जी नहीं सकता आपका कि शेप एंड हाइबर्डाइशन आप सब्सक्राइबर्डाइशन आप निकाल लीजिए कि सल्फर है सल्फर के वेलेंशल में आपके पास होगे श्य एलेक्ट्रोन च्छ और चार दस्त थैस्पी 3D हाइबर्डाइशन हो गया श्य देञएबर्डाइशन इस बचयो श्यप कैसे हो हो गया शीरा से फोDER्डाइबकोहे का कि श्य होज़य को निक дов डेक एंड लोन प्याजैगा आपका ंट क्वेसं हुरे वह चंप कस्थी शीप हो जाएगा आपका हुआ है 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 तो टोटल नंबर और प्रेजोनेटिक स्ट्ट्चर और कार्बोने टाइन और अधर आपके पास अब यह ऑक्सिजन यहां पर जाएगा तो एक और यह बन जाएगी इसकी फिर वापिस आपके पास में एक पॉसिबिलिटी कि यहां डबल बुंड आ जाएगा फिर यह नेगेटी चला जाएगा आपका ऐसे करें थ्री रेजोन इस्ट्रक्चर बनेंगे इसकी थ्री आरेस हो जाएगी और ओजोन में दो होती है आपको बता है टू आरेस इसकी हो जाएगी थ्री और टू थर्ड एंसर इस करेक्ट कि दा मोलेक्ल विस कंटेंड ओनली पाई बॉंड कौन सा और केवल पाई बंद रखता है जैसे देखो एंड टू में सिग्म और पाई दोनों ते बॉंड ओडर निकालेंगे मोटी से इसका मोटी से बॉंड ओडर निकालेंगे बॉंड ओडर आएगा बत्चो दो दो का मतलब है इसमें यह भी पाई होगा और यह भी पाई होगा पाई बोंड मिलेगे आपको यह गेस फेस भी मिलेगा आपको इसमें सिग्मा और पाई दोनों होंगे एक ट्रिपल बॉंड आप लेते हैं से यह सिग्मा है यह पाई है और ऑक्सिजन में एक आपका सिग्मा हो गया और एक पाई हो जाएगा लेकिन शीटू में ओनली पाई बॉंड होगा कि पाई बॉंड प्रेजेंटिंट अब देखो बच्चों यह नाइट्रोजन ऑक्सिजन कार्बन ऑक्सिजन नाइट्रोजन ऑक्सिजन तो यहां तो पीपाई कभी वेकेंट निये तो यहां एस तो टू में होगा और इसमें आप यह देख सकते हो एक पीपाई पीपाई होगा और दूसरा पीपाई डीपाई होगा इसका हाइबरडाजेशन है एस पीटू तो आप ऐसे द्यान रख सकते हो कि जिसका हाइबरडाजेशन एस पीटू होता है ना संद्ध के तो उसकेसमें वन जो है वो पीपाई होता है म्टाउधैबर होता है उसकी त्री के नदर ऑफ्या इंदर यह याद रखे स्चेस आपके सारे कुश्ञा को देख say इसकी नेचर हो गई बेसिक तो आपके पास आएगा वह एसेडिक हो गया तो इसकी नेचर हो जेगी आपकी एसेडिक बाकि सीओ नूटरल है एल टू थ्री एमफोटेरिक है तो आपका सेकेंड एंसर इसकरेक्ट विचो फॉल्विंग स्टेक्ट्मेंट इसक्रेक्ट कोण सा कथन सही है एच त्री पी ओ त्री जैसे मालो देखो इनकी स्ट्रक्चर आप ऐसे बनाते हो अब देखो बच्चो हमारे पास है एक होता है एच थ्री पी ओ थ्री इसमें आपके पास है और को यह डाई बेसी डाइशिक हो जाएगा अब और यह रिडूसिंग भी ओगा इसमें पीएच बोंड है उसकी कार्ड डिशिंग नेचर भी है फिर बोलाव डाइभ बेसिक है नों पिर गलत हो गई है फिर बोल्ड ट्राइब एसीक यह नहीं है रही तुर्य यह ट्राइ इसकी डिदीशिंग नेचर भी होती है कि इन विचो फॉल्लविंग रियक्षिंस कंसेंट एस तो फॉर इस यूज एन ऑक्षिडाइजिंग एज डिएजिंट कि देखें यहां पर एसटोफ फोर जो है इसका अध्याशन नंबर शिक्स है तो यह किसमे जा रहे हैं जारा है और सब्सक्राइब इसका डिक्रीज हो रहा है इसका मलब यह ऑक्षिडाइजिंग एजिंट की तरव बहुत कर रहे हैं तो जिसमें आइसो टू बन रही है तो ओ और बाकी सब रिडूजिंग एजन्ट हो गया यह आई माइनस हो गया कोपर जिंक हो गया कि विच इस नोट करेक्ट मेचिंग अकोर्डिंग देर प्रोपर्टी कोन से उनके गुण ऑक्षिकार के नुसार सही मिलान नहीं है ठीक है फ्लोरीन ख्लोरीन ब्रोमिन आइडिन ऑक्षिडाजिंग पावर का ओडर यह तो सही आ रहा है बच्चो फिर आधा बॉंड इस्ट निवे ऑनी नेर्जी फ्लोरीन क्लोरीन ब्रोमिन आइडिन यह गलत ऑडर आ रहा है देखो यहांट की बाक्षिट आएगी वट ज्याधा मिलेंगे आपको स्ब्ह 청ण की क्यों हो जाएगी क्योंकि यहां पर फ्लोरीन आइ फ्लोरीन जो होता है कि इसमें यहाँ लोन पे लोन पे लिपल्सल लगेगा तो इफेक्टिव रिपल्स कि इसके बांड ऑज जाती है तो यह आपका इंकरेक्ट है फ्लॉर्ण को यह वह यह व्योंदर है एटोमिक साइज का अब आपका करेक्ट आ रहा है लेकिन सैकेंड आपका इंकरेक्ट आ रहा है क्योंकि फ्लॉरिन जो इन्रजी होती है बो कम हो जाती क्लॉरिन की सबसे ज्याधा रहती है यहां पर bond energy which is incorrect कोण सा गलत है single NP NN bond is stronger than single PP bond यह गलत है। देहू यहाँ पर PP bond और यह है NN bond अब यहाँ लोन पर रिपल्शन लगरा है इलेक्टोनिक रिपल्सन लग रहा है क्योंकि साइज स्मोल है स्मोल साइज इसलिए बॉंड एनर्जी इसकी ज़्यादा होगी सिंगल बॉंड की लोन पेर के तो पहला आपका इनकरेक्ट आ गया है दूसरा एनेस थरी के नेक्ट अजी लुईस बेस सही है लोन पेर के काड़न इस पर नाइट्रोजन पर लोन पेर होता है तो लुईस बेस की तरह बिहेव करेगा एन नोट इजब पैर मैगनेटिक नेचर यह भी ठीक है क्योंकि अनपेरड इलेक्टोन आपको मिल जाएंगे यहाँ पर फिर कोवेलेंशी ओब नाइट्रोजन इन एन टो फोर इस फोर यह भी सही है देखिए यहाँ पर आपके पास कोवेलेंशी आपके पास च्यार आ गई तो आपका फैला जो है वो इनकरेक्ट अंसर कि विच नोट करेक्ट मेचिंग अकोर्डिंग और देर प्रोपर्टी तो अपने देखना कौन सा जो मेच नहीं है नोट आ रहे है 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 एक फैसले एक एक स्टेंथ का ओडर सही है बच्चों हाइड्राइडों में क्या होता है लाफ टू रच टॉप बोटम जाओ साइज बढ़ रहा है तो इस ब्रहें बढ़ रहा है बोईलिंग पॉइंट का ओडर जो है वो यह गलत हो आपका क्योंकि यहां एक सब्सक्र का रहना है और मेल्टिंग पॉइंट आपका है का ज्यादा है है एक स्टाइज ब्रश हौन एक स्टाइज वांड लेंद का अडर तो आपका सेकेंड एंसर करेक्ट होगे क्योंकि एक सफ का ज्यादा होगा ड्यू टू हाइडरोजन बोंडिंग कि विच ओक स्यंटित एस बॉंड कि पुछर आपको तो बच्चों को एक टू एसट्यू एसट्यू ओ सेवन ये और यह पास और यह यह फो फाइब स्वाइब नहीं और एस टू सिक्स जो है सबस्क्राइब इसमें s s linkage मिलेंगे अब को यहां s s linkage आपके आपके बाहर स्फ आजये आपका है यह आफ यह लिए तो स्थेवर कि अलियम तो s सब्सक्राइब करेक्ट मेचिंग अकोर्डिंग टू दियर गीवन प्रोपर्टी गुण के अनुसार सही मिला नहीं है सब्सक्राइब क्योंकि यहां पर लोन पेर आपके पास है एक एक लोन पेर का रिपल्शन है ओक्सिजन पर यहां दो-दो का रिपल्शन लग रहा है इसलिए इसकी एनरजी क्या होगी सिंगल एन-न की ज्यादा रोऊग की कम मिलेगी आपको तो यह गलत मैचिंग है और बोन्डेंगल आपका एंश्टिरि पीएस्टिरी कि यह ओर्डर भी सही आ रहा है क्योंकि इसमें अपन जैसे क्राउडिंग बढ़ेगे देश्टी स्टेंद कम हो जाती फोस्फी ऑक्सिट में एक्सेप्शन है तो आपका सैकेंड जो है वो इनकरेक्ट में जा रहा है कि इस पुझी अधिन को पोसीबल नहीं है था देखिए प्रोमीन फ्लोरिन और यूडर आपको पता है कि यहां ब्रोमीन जिए को रिप्लेश कर सकता है यह ठीक और यह लिक्न ओनार को सकता यही घलत है इस और सिय josh को रिप्लेश कर सकता है फ्लोरिन कर सकता है है तो यह आपका बहुत अच्छा कोश्चन है बच्चो विचोफल डजनोट गिवदा ऑक्सीजन ओन हीटिंग जैसे देखो क्लोरेट डाइक्रोमेट इनको अपने हीट करते तो यह ओक्सीजन देते हैं देकिन देखें यह इसको आप हीट करोगे तो बच्चो यह क्या देगा आपको एंट्टु देगा यह हो गए आपका H2O और PLUS C2O3 तो यहां आपके पास हो गए 4 वोटर 4 लगा दो यह 4H2 आगए 4 यह 3 7 यहां एंट्टु केसे सेकेंड में आपके ही बाकी केस में आपके पास आक्सीजन आजाएगी कि नेक्स्ट कोश्चन देखते हैं बच्छों 31 कि डाइब और रेंगे कि बीट्टो एसी सी रेक्शन अमोनिय के साथ कराएंगे 450 केल्विन तो कंपाउंड बनता है और एक्सेस अमोनिय लेंगे हाई टेम्परेचर पर क्या बनेगा तो देखिए यह वाला जो है टेम्परेच बनेगा इसे बोरोन का नाइट्राइड इन और्गिनिक ग्रेफएड बोलते हैं इसको तो यह हमारे पास आजाएगा बोरोन बोराजोल बोरोन नाइट्राइड तो पहले गड़त हो गया है तो दूसरा आपका ठीक जा रहा है विच्छों फॉल्विविए पेर ओफ रिपर्जेंट देश्यक्लिक अडबल चेंड अब यह कोई फॉर्मिला जन्रल पूरूल आपको याद रखना है साइकलिक होता है साइज यह 3 और डबल चेंगल चेंड अगता से लिकेट यह दबल चेंट है बंग यह तो आपका तो आपका सेकंड Bene financier जारा है उस्में ऐसे टो शिक्स ओ सेवन यह तो पाइरो सिलिकेट का आ जाता है जिसमें बन ऑक्सिजन शेड में जाता है कार्बन मोनोक्स एड्ड विए वज लुए बिवे वेश बेस्ट विकोउज इड्ड कंटें देखे कार्बन नौक्स एड़ कूपर यहां लॉन पेर होता है बच्छो ताने में कार्बन इत्तम इस वज़े से यह लूईस बेस्ट की तरह बिएव करता है लिएट बनता है यह कि शिलीकॉन एज ट्रोंग टेंडेंसी तो फॉन पॉलिमर लाइग दर शिलीकॉन सब्सक्राइब चेंड लेंथ ओप सिलीकॉन पॉलीमर कें बी कंट्रोल वा एडिंग बहुलक की बनानी परवर्थी होती है छिलीकॉन बहुलक संखला को लंबाई को निद ठीक है देखो इ यह हैं हमारे पास में 3 ऐसा ही सिल जो होता है इस तरह से जुड़ा रहता है यह अब इसमें क्या आता है यह ओच आगे अब आगे जाकर के जो हमारे पास है चैन सिलिकन की जो है ग्रोथ देखी साइड से रुख गई आपकास ऐसे आप इदर टर्मिनल पर इसको मिला दीजिए अब यहां से एस्टू निकला आपने इधर से आपकी चैन रुख गई ब्लोक हो गई आप इधर भी एड़ कर दोगे ऐसे ही तो इधर से आपकी चैन रुख जाएगी तो चैन को कंट्रोल करना है था आपको ट्राइब मेथिल क्लोरोसिलिन लेना पड़ेगा आइडेंटिफाई दा क्रेक्ट स्टेट्मेंट रिगार्डिंग दे स्टुक्चर अब डाइब औरेन बीट तो डाइब औरेन की स्टुक्चर आप देखो बच्चों जानते अच्छे से यह हो गए आपका तो यह आपके पास है 2C2 एलेक्ट्रोन बॉन्ड है और यह आपके पास है 3C2 एलेक्ट्रोन बॉन्ड तो पहले देर आर टू ब्रीजिंग हाइड्रोजन एटम राइट ओल्ड दा है नोट इन दे सेम प्लेन नहीं है यह अब और बिलो दे प्लेन है इस बोर्वन अटम इन दा एस्पी थ्री आइबेडाजिशन यह भी सही है एस्पी थ्री आइबेड़ेशन में है तो ओल्ल दा स्टेट्मेंट आर क्रेक्ट फूर्थ एंसर आपका क्रेक्ट हो जाएगा बच्छो अब स्ट्रक्चर ऑफ डाइब और बीटोस इस कंटेन अभी स्ट्रक्चर बिता ही थी उसमें आप देखा फोर टूसी टू बांड और एंड टू थ्री सेंट्रेट टू लेक्ट्रन बांड अभी आपने स्ट्रक्चर लिया था तो ओर टूसी टूलेक्ट्रन बांड आपके पास और दो है आपके पास थ्री सेंटर्ट्र टूलेक्ट्रन बांड तो यह आपका क्रेक्ट्चर रहा है पिए कि टू सी दो बोल रहे टू सी ट इलेक्ट्र गलत हो गया है तो कोछे है प्रोसी टू एलेक्ट्रोन बांड और फोर ट्री सी यह भी गलत हो गया तो पहला ठीक आपका अंवर है कि ऐसे ही आपके पास कि यहां वेकेंट पड़ा है तो यह क्या करता अपना लोन पेर देखें के कोडिनेट बना लेता है कोडिनेट बना लेता है तो फोर्थ एंसर आपका ख्रेक्ट हो जाएगा बोरेक्स के अंदर क्या होता है आपके पास दो टैप की यूनिट होती है इसमें थ्री दोर तो टेट्राइडल यूनिट होती है जैसे आप नहीं देखा होगा इसका स्ट्रेक्ट्च्राइग जैसे दो हम यह से ले रहे है अब दो हमारे पास कैसे आईगी यह देखो अब इसमें से जो नेगेटिव चार्ज आपके पास आजाएगा इन दोनों पर नेगेटिव आ रहा है तो माइनस टू बाहर आजाएगा तो यहां से आपके देखोगे कि यह बिल्कुल क्लियर होगा एक यह बॉन्ड बाप को बन जाएगा झाल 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 इसका है वेड़ाशन है SP3 इसका है SP2 तो दो टेट्राइडल उनिट होगी और दो आपके पास होगी प्लेनर यूनिट अब बोरेक्स फर्मूला पता है आपको एने टू भी फॉर ओ सेवन वह किते आपके पास चार आले फॉर वह आ जाएंगे वी फाइफ आ जाएंगे वी फॉर और फाइफ फॉर और डोट एट एच्टू लिख सकते पर आगे आगे अपने हैसे लिखते एट टू यह सोडियम आपके पास आजाएंगे दो कि अस्ट्रक्चर आपको ध्यान में रखना है इसकी सोलीड फॉस्फोरस पेंटा क्लोराइड सोलीड फॉस्फोरस पेंटा क्लोराइड एग्जिस्ट इन विच उदा फॉलोविंग फॉर्म यह पीसी एल फाइब जो होता है बच्चो सोलीड फेज में यह क्या होता पीसी एल फॉर केटाइन पीसी एल शिक्स यह एन नायन में कनवर्ट हो जाए जाए आपका यह पैरा यह पैरा मेगनेटिक होता है यह डाया मेगनेटिक होता है तो यहां पैरा मेगनेटिक करेक्टर डिक्रीज हो गए आपका कलर बीकम डार्क नहीं यह कलर लेस हो गए आपका यह कलर लेस होता है यह ब्राउन कलर की गेस होती है ब्राउन गेस बोलते हैं इसको इनो कि प्रेशर आपका कम होगा इंक्रीज नहीं होगा इसमें अब आपको फेसोफ फॉर फॉर्म दा ब्राउन रिंग वेच फॉल्म दाफ फॉलोविंग देए बच्वाइश ओफ और नाइट्रेट आएन लेते हैं अपन एसेडिक मीडियम में तो इसमें क्या बनता है एक तो अ इन लुबनता है आपके पास और वोटर आपके पास होता ही है यहां पर यह बन जाएगा एप फी एच्टू ओफाइफ एन लोग और एसो फोर यह है आपका ब्राउन रिंग कम्प्लेक्स तो यह बोलगा ब्रावन रिंग विच ऑफ दे फॉलोविंग किसके साथ बनाता है ब्रावन रिंग तो एनों के साथ बनाता है थार्ड एपका विचो फॉलोविंग स्टेट्मेंट इस टू पॉस्पीन के लेस्ट गैन अम्मोनिया ज्यादा बेसिक होती है यह जी फोसफीन है तो ас यह घलत सोगे है लोगन सॉपास पढ़ा है रॉडर 與 स में इसका प्योष ऑर्ग बेज के पर होते हैं यह लोन पेर पड़ा आपका इन प्योर एस ओर्बिटल और यह पड़ा आपका SP3 hybrid orbital और वैसे देखलो जैसे जैसे अपन साइज बढ़ाते जाएंगे वैसे लोन पेर की availability कम होते जाएगे यह भी बता सकते आप तो आपका फस्ट एंसर जो है वो ट्रू है कि वाइट फोस्पोरस कि पीफोर यह वाइट होता आपका और इसको जब बोईल करते हैं कि एनने ओस कास्टिक पोटास के साथ में तो बच्चों आपको पता ही है क्या बनता है तो फोस्पीन गेस बनती है और सोडियम हाइपो फोस्पाइड बन जाता है एनने टू एनने एच्टू पी ओ टू सोडियम हाइपो फोस्पाइड और फोस्पीन गेस तो फिर्स्ट एंसर आपका करेक्ट हो जाएगा यह डिस्प्रोपोर्शन का एक्जम्पल हो गया हाइपो यूज फोटोग्राफी हाइपो होता है बच्चों एनने टू एस्टू ओ ओ तरी सो इसको जब अपन एजी बी आर में मिलाते हैं तो यह कॉंप्लेक्स बनाता है अग्याइजी एस्टू ओ थ्री यह देखिए यह एक वाटर सोलिबल कॉंपलेक्स बनता है बच्चों एजीक आउक्षिडेशन नंबर आपके पास है यहाँ पर हाइपो है सोडिम हाइपो लगी इस पर माइनस टू आएगा आपके पास यह है एक वाटर सोलिबल कॉंपलेक्स तो इसमें देखे एजीक आउक्षिडेशन नंबर आपका प्लस वन आना चाहिए एजीक आउक्षिडेशन नंबर आपके पास है वन आना चाहिए तो यहां आपके पास हो गया मैंनस चार तो इधर यह थ्री हो जाएगा बच्छा option के according clan clear करें dhp to change the advr in HD each changing the military even here to remove the metallic then to remove the un non compost DIVR in the form of soluble complex for hm term fourth is correct select the correct statement about the ozone layer ozone lies useful होती है बच्चों भी कोछ प्रेवेंट दाया यूवी रेज रेडिशन सन को सन में जो यूवी रेज इसको रोकती है तो सेकेंड ठीक आपका कोबाल्ट के साथ में जो होता है अभी थोड़े पहली बिताया था मैंने एनीटू जो वैसे देखो और बोरेक्शन करके और यह बना बनता है कोबाल्ट के साथ में CEO कोबाल का मैटाबोलेक्ट गूधे यह फिखलर काव्य बनता है में ब्लीए बनना desert की मनका होती है बोरेक्श के साथ मैंञेज पढ़ तेस्ट होताया आपका आपका फर्स्ट अन्सर आपका करेक्ट है कि Aluminium वेकं पेसीव इन नाइटरीक बिकोज इट तेड़ियूमिनियूम क्या होता है एक थिन लेयर ओक्साइड की बना लेता है इस वज़े से यह क्या होता है नाइटरीक एसिट के साथ में निसकरी होता है यह इनक्टी बोर सकते हैं प्लएक क्लेक्ट लेवी सेसिटीक स्टेंद बोरोन हैलाइड देखिर बैंक बोल्डिंग का उल्टा होता है विसमें बीबी इस माद बी फ्रीन BBR3 BCL3 और BF3 यह आपका Lewis Acidic Strength का ओडर है बैक बंडिंग इसमें बैक बंडिंग जाज़ा जाती तो बैक बंडिंग का उल्टा मालो आप तो BI3, BBR3, BCL3 तो थार्ड एंसर इसक्रेक्ट डाइबोरेन रेक्ट विद दे वाटर डाइबोरेन B2H6 वाटर से रेक्शन करेगी बच्चों यह बन जाएगा H3, BU3 और तो बोरिक एसीड और हाइडरोजन गेस तो यह आपका थार्ड एंसर इसक्रेक्ट यह बनाई था यह देखिए 2 bond are 3 centered 2 electron bond यह हमारे पास जो आ रहा है इसमें किते electron है 4 electron है यह जो bond आपको दिख रहा है बच्चों यह है 3 centered 4 electron bond तो 2 bond है ऐसे यह ठीक है 2 bond are 3 centered 2 electron bond 2 bond are यह गलत हो गया है 3 centered 2 electron नहीं है इसमें और यह एंगल c l l c l 3 c l l यह bond angle जो आ रहा है आपका 110 और एक 93 हा गया है और एक है a l l c l और यह जो bond angle आपको दिख रहा है यह 87 है और यह bonding आपको दिख रहा है 110 है और अंदर वाला जो आपका 193 है तो यह सही आपका तो आपका second जो है वह incorrect आ रहा है बिल्कुल एंशाटिम इसका structure दे रहा है अल 2 c l 6 का यह यही टरी का dhymer बच्चों अगा बोर्स का साइस फ्रॉर्मुला अभी पूछा में ना भी बताया था एंड्य टू बी 407 डोट देखो एन ने टू बी 407 डोट 10H2 होता है लेकिन एक्ट्ट्वल में इसको अपन ऐसे लिखते हैं एन ने टू बी 405 ओवेच फॉर और डोट 8H2 तो यह आपका जो है करेक्ट एंसर जाएगा फस्ट टी एल एन एनिक कंपाउंड विच फर्निस एनी ऑब दा फॉलोविंग आइन्स देखें बच्चो टी एल आई 3 है यह इनेट पेरिफेट के कारण थेलियम प्लस बन ऑक्सिदेशन स्टेट में पाया जाता है तो टी एल प्लस वन और आई 3 माइनस तो फस्ट आपका ठीक आ र प्यूब फोर प्यूब फोर एक्जिस पर पीवी फोर फोर डू नॉट एक्जिस्ट भी कॉच बच्चो देखो पीवी प्लस फोर जो होता है वह वह स्ट्राउंग ऑक्सिडाइजिंग एजेंट होता है तो वह कभी भी आई डिन के साथ नहीं चाहता कि आई माइनस एक रि स्टेबिलिटी ओप डाइलाइड ग्रूप फॉर्टीन एलिमेंट फॉलो विच फॉप बढ़ती है और उपर वाले में हायर की डिक्रीज होती है नीचे में प्लस टू की बढ़ती जाएगी इनट पेरिफेक्ट के कारण पीबी जो होता है वह प्लस टू में ज्यादा स्ट कि वीकष वाल स्टुक्ट्टरल फॉक इचंवह उट्रक्स फीच्रव स्थिचर्णट की फड़क्ट है फॉट्यकवंत कि टुवैंडवाल सब्सक्तार वांडवाल सो थेज Paramahnd होता है कि शीलिकोन डिजोल इन एक्सेस ऑफ एक्सेस दे दिया यहां एक्सेस दे दिया तो आप देखी जब आप सेलिकोन की रियक्शन एक्सेस के साथ करा होगी तो यह क्या बन जाएगा आपका सब्सक्राइब कर देखा है कि पहले से असना से बनेगा लेकिन फीर मोर वह से वापिस रिक्शन कर लेगा और रिक्षन करके हैस्टू एसफिक्स बपीस बना लेगा तो आपका हैस्टू एसफिक्स क्योंकि इसमें वेकेंड पड़े होते हैं इछ लिए ये शीक्स तक जा सकता है तो आपका थाइड एंसरी स्करेक्ट है हाव मेनी पी ओ बॉंड्स एंड हाव मेनी लोन पे रेस्पेक्टिवली आर प्रेजेंट इन पी फॉर ओ सिक्स मॉलीकुल देखिए बच्चों पी फॉर ओ सिक्स का अपन ऐसे स्ट्रॉक्चर बना लेते हैं अब लेकिन अपने को सिक्स लेना है तो यह अपने पास है यह तो पी फॉर ओ 10 की स्ट्रॉक्चर है जाती है 10 आता है तब यह डबल बॉंड कर देते हैं और 10 नहीं आते तो अपन सिधा क्या करते हैं देखो पी ओ पी पी ओ पी ऐसे लिंग के जा जाते है अब यह काउंट कर लीजिए आप तो यहां आपको पुछाए पी ओ बॉंड तो पी ओ बॉंड सकत्र पर देखेगे इन इक हो गया चीज़ी दो है तीन है कि चार यह पांच है छह है हमेशन से यह आपके पास यह और यह आपके पास जोगें हाठ है यह नू हो जाएगे वच्छों यह दस हो जाएंगे इस गैनल हो जाएंगे यह बार्रा हो जाएंगे और आपको लोन पेर पुछा है तो एक फॉस्फोरस पे लोन पेर होता है एक ऑक्सिजन पर होते हैं आपके पास दो लोन पेर तो ऑक्सिजन काउंट करो गया आपकास कितने अटम है कि आठ आठ के अच्छा है ऑक्सिजन है तो छेंट दो बारा तो यह हो गए और हर एक फॉस्फोरस पे लोन पेर हो गया तो बारा और यह तेरा यह चोगदा पंदरा और सोला तो थार्ड एंसर आपका खरेक्ट हो गया थार्ड देखलो बच्छो कि अग्याइड दाइटोमिक गेस विल बी ऑप्तेंड इन कोपर डायूटेशन त्रिस अडिक्षन करेगा बच्छो तो कोपर का नैटिड बनेगा और यहां एन्टु गेस और यहां पर बनेगी एन्टु गेस तो बोत दोनों में डायटोमिक गेस बन रही है एक में एन्टु बन रहा है विचो फॉलमिंग इस करेक्ट एंड विज लाफिंग गेस एंगुलर इंश शेप पुछ रही है गलत हो गए बच्छो यह लीनियर शेप में होता है ऐसे हुआ है फिर अन्ट्र इस एक कलर्लार खिस यह भी गलत हो गया लिनियर बोल रहे है और यह ब्राऊन गेस होती है ब्राउन गेश पिर आता है यह कलर लेस एंड एसेडिक नियोती नूटरल होती है यह एनो तो यह भी इंकरेक्ट हो गया फिर एनोट इंद रेक्शन विद एन्योश गीजें मिक्शर अब टू सॉल्ट यह फोट ठीक है बच्छो क्योंकि देखो यहां रेक्शन करवाते हैं सब्सक्राइब करता है तो फॉर्थ आपका क्रेक्ट है और इटिंग दा मोने डियक्रोमेंट दा गेश इवल्ड एक्स ठीक है एन्टू देता है तो सेम वह पूछ रहा है सेम गेश किसमें मिल रही है तो नहीं फॉर नोटू भी मिलेगी बच्छो इसमें भी देखो यह दो ले लिजिए आफ इसमें टू बनेगी सेम नहीं बनेगी और इसमें मैगनेशियम नाइटेड तो इसमें आमोनिया गेस बन जाएगी यहां एच्टू ओटू प्रोड्यूस होगा आपके पास तो आपके फस्ट ही आजाएगा ठीक है बच्छो कि नेट्स कुश्ण लेते हैं विस जूसी कमपाऊंड ड़स नोट कि दढूर्ड मोनिय कार्बोनेट क्लोराइट यह सारे देंगे और यह आपके पास देगा बच्छो एंद टोगेस तिक आपके ने पास और न oxidizing agent की तरह है और यह सब अमोनियें देते हैं लेकिन यह एंट्टू केस्ट देगा आपका कि विच हैस पीपी लिंकेज कौन से अमल में पीपी बंद है तो देखिए बचा हाइप फोस्पोरी केसिड होता है अब फोर पीटू ओशिक्स और इसमें देखिए पीपी लिंकेज आपके पास आजेगा अब यह गया है यह पीटू ओशिक्स पाइरो फोस्पोरी केसिड होता है बच्चों हच्पोर पीटू ओश्यवर इसमें पी ओपी लिंकेज आता है आपके पास है मेटा फोस्पोरी केसिडव जो होता है एच पी ओओ त्री का होल थन आइस और ओर ओर फोस्पोपोरी केसिड आप जानते हो h3 po4 होता है इद मना बतल्य bunu एतो आपका आपका ऽया हगा hyopo फोस्पोरी कैसल्म फिस्ट ही जायेगा कर घ्यूर नाइट्रोजन बना जा सकता आपका अटाव अट का बेरियंस राइट होता है को थीदयर क्योंट करेंगे तो यहां ऑनिट्रोजन मिलेगी आपको प्योर कलें गिल्कुल एनिशियाटी का कुश्चन है प्योर नाइट्रोजन बनानी है तो आप बेरियम का एज़ाइड ले लिजिए कि देशाइक्लो ट्राइब मेटा फोस्फोरी कैसिड इच देखे एच पी यो थ्री का होल तरह से लगते पर यह आपका साइक्लो ट्राइब मेटा फोस्फोरी कैसिड तो इसमें सीग्मा बॉन्ड आपको काउंट करने हैं तो काउंट कर सकते बच्चों जैसे यह यह इसमें आपके पास सीग्मा टोटल काउंट करोगे तो आप फिप्टीन सीग्मा जैंग बन टू इस त्री फोर फाइब सिक्स सेवन एट नाइन तेन एलेवन ट्रेल थर्टीन फॉर्टीन और फिप्टीन सीग्मा बॉन्ड आ जाएंगा थार्ड आपका ठीका रहें कि वन मॉल ऑफ केल्सियम फोस्पाइड ओन दा रेक्शन केल्सियम फोस्पाइड होता है तो यह थ्री चला जाएगा और यह आजाएगा पीटू सीए 3 P2 एक्शन विद एक्षिस वाटर वाटर्ट चे रेक्शन कराएंगे तो यहां पर फोस्पीन गेज देगा यह दो मॉल फोस्पीन गेस आजएगी दो मॉल फोस्पीन गेस आजएगी और केल्सियम हाइड्रोकसएड बन जाएगा आपके पास तो टू मॉल फोस्पीन अपका थर्ड करेक्ट है दे नंबर ओफ लोन पेर एंड दे नंबर ओफ एस एस पॉन्ड ओफ एस इट मॉलीकुल आर्दर रस्पेक्टिव ली तो देखें बटो एस सल्फर का जो स्ट्रुक्चर है ऐसे देखें दो चार तीन चार पांच छह साथ और आठ आप देखें हर एक सल्फर पर आपके पास कितने लोन पेर है तो दो लोन पेर है तो दो दो लोन पेर आपके सामने 16 तो लोन पेर ही हो गें और ये SS-bond पुछा तो आठ SS-bond हो गें तो पहले आपको पुछा है लोन पेर हो गए आपके पास 16 और यह 8 सेकेंड अंसर आपका जाएगा बच्छो सेकेंड इस करेक्ट नेस्ट कुश्चन देखें बच्छो विच स्टेटमेंट इस क्रेक्ट को सब्सक्राइब चाहिए ओजोन इसे रेजोनेंस हाइब्रिड ऑप ऑक्सिजन गलत है ओजोन इस अलोट्रोपिक फोम है ओजोन इस आइसोमर ऑफ और नहीं ओजोन इसाइड नो रिलेसेंसी विद ऑक्सिजन तो आपका सेकेंड ठीक आंसर है कि SF6 एक्जिस्ट ओफ दस नोट एक्जिस्ट कारण बच्छों पता है कि D orbital of sulfur are vacant and are available for the bonding more bonding electrons can be accommodated in orbital n equal to 3 sulfur large ionization energy then कि देखिए sulfur के डीक अक्षा खाली होते हैं कि लेकिन हाँ ठीक है sulfur के डीक खाली होते हैं बंद के लिए प्लब दे रहते हैं इसमें में SF6 में तो इस वज़े से फस्ट आंसर हो जागा और ऑक्षिजन में सा होते हैं नहीं इसमें और बाक्य कोई लोजिक नहीं है इसमें sulfur large ionization energy then oxygen यह मतलब नहीं है वेकेंड अर्बिटल होना थी बॉंड बनने के लिए है एस टूसुफोर देर आर देखिए बच्चों यह डवल बना लिया यहां लोन पेर है इधर लोन पेर है हाई बेड़ाजन SP3 SP3 और इसका हाई बेड़ाजिशन भी SP3 अब देखिए हमारे पास तीन आपके पास SP3 hybridized center बन गए और दो P5D5 यह बॉंड हो गए आपके पस P5D5 यह भी P5D5 यह बहुता है SP3 आपड़ाजन होता है केवल P5D5 बॉंड होते हैं और को यह पीपाई बॉंड नहीं होता है तो 3 SP3 hybridized center दो पीपाई बॉंड तो सेकेंड आंसर आपका ठीक जा रहे हैं कि F2 and Cl2 are soluble in the water because देखिए बच्चो फ्लोरीन कलोरीन जल में विले है क्योंकि फ्लोरीन की रेक्शन एक अलगी रेक्शन होती वाटर के साथ रेक्शन करेंगे तो वाटर का ऑक्सिडेशन करेंगा यह यह बना देगा आपके पास HCl plus HOCl यह रेक्शन थोड़ी अलग तरीक्या से होगी तो यह आपका जाएगा सेकिंड आपका ठीक जा रहे है नहीं है थार्ड में स्ट्रेश्ट्रेश्ट हो गया आपका और नीचे आपके पास है यह गलत हो गया यह यह यहां गलता जा रहे तो आपका एक यह अनसर बंदा सेकेंड बहुत यह इजी पेपर है स्कोरिंग पेपर है conceptual कोश्चन दिये मैंने हर एक टोपिक को कवर करते हुए बच्चो लिए बिच्चो फॉलिविंग जीनों कंपाउंड है सेब नंबर ओफ लोन पेर इन आई 3- माइनस का मतलब है यह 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 इन है इसका मतलब बच्चो 3 लोन पेर इसके पर की ते लोन पेर तीं तीन लोन पेर आप देखू किस में आ रहे हैं कि XCF2 में आ रहे हैं देखिए यहाँ पर जिनोन आपके पास आ रहा है और फ्लोरिन आपके पास ऐसे होता है तीन लोन पेर आपके पास ऐसे मिले हैं SP3D hybridization है ऐसे इसमें भी देखिलो आपके पास आयोडिन है 7 प्लस 2 और एक वन ता SP3D hybridization इन्करेक्ट स्टेट्मेंट रिगार्डिंग फॉलॉविंग इक्षिन इच लिए एक्षिन आप वाटर से करवा रहे हैं एक्सेस में करवा रहे हो तो बच्चों क्या बनेगा निटर को से अप्सी 494 किए फ्रति आप करें कला ने घौनर घॉनर यहां क्या हम 또 पार्सेली अपके पास क्या हूआ है ?? होगा थो बोट हम और टो ढून एग्जम्पल पिए ठीक बात है तेऊक भी आपके बास से आरहे हैं यहां पर भी आपके पास 60 अरहे हैं यहां पर भी आपके आराया है तो यह नों रिडॉप सोट्व है और पार्शिली हाइडोलेसिस हो रहे है तो आपका जो है वाई जो है वो इनकरेक्ट हो गया है लो सेकेंड ऑप्शन वाई इस इन ऑक्सिएसिट ऑफ जिनों यह जिनों का ऑक्सियमल नहीं है यह यहां पर जो वाई है एकसी ओटुएफटू है फ्लॉरीन और ऑक्सिदिन का कंपाउंड है नोट ऑक्सिएसिट वीज है विच इस बहूसत थेर्मोडैनेमिकली इस टेबल ऐलो ट्रॉपिक फॉर्म ऑप फोसफोरस बच्चों ब्लक फोसफरस चोता है वह सबसे जयाzego सर्साफियर án Switchوج और फिर आपकी पास आता है रेड फिर आता है ब्लैक रियक्टिविटी का ओंडर ती आता आपका रियक्टिविटी और स्टेबिलिटी का उल्टा प्लैक पॉस्पोर्स जो है वो सबसे ज्यादा येलो तो थोड़ा वोता से कन्वर्ट होता रहता है वैसे मैन फॉर्म नहीं होता है ब्ल्यू लिक्विट ऑप्टेंड ऑन दा रियक्शन एक्यूमॉलर मॉल्य अमांट अब टू केसिज एट माइनस 30 डिग्री लो टेंपरेचर पर देखिए बच्चों और और यह मिलाते हैं माइनस 30 डिग्री पर तो यह बनता है एंड टू ओ त्री दो गेसों को मिलाएंगे एंड टू त्री बन जाएगा और यह आपका हो जाएगा ब्ल्यू किलर का लिक्विट लास्ट कुश्चन 75 नंबर पहुंच गए बच्चों हम अमोंग दा फॉलाविंग ऑक्सिएशिट दा क्रेक्ट डिक्रीजिंग ओडर ऑफ एसिडिक स्टेंथ तो ऑक्सिडाजिजिंग देखिए ओक्सिडेशन नंबर के डिरेक्ली प्रपोर्शन हो जाएगा आपका नहीं प्लस वन आ रहा है तो फर्स्ट आप खांसर ठीक जा रहा है बच्चों देखें पेपर बहुत ही इजी और मैं बोलूंकि इजी नहीं बोलके मालूं कॉंसेप्चिल पेपर इनिश्याटीव बेस है टोटली फूल स्कॉरिंग पेपर है मैं एक्सपेक्ट करता हूं सभी बताना चाहूं कि आप जब जब भी आपका पेपर होता है तो आप नेगेटिव कोश्चन बिल्कुल जीरू कर दीजिए आपके नंबर अपने आपी बढ़ जाएंगे आपके रेंग बहुत इंप्रूमेंट हो जाएगी और यह आप इंप्रूमेंट आगे से आगे करते ज पास्क लेका हो ओके बच्चो थैंक्यू जैजै सील्सी